आज हम कक्षा 10 वी निर्मान उध्योग के बारे में पढ़ते हैं जिसमें हमने पितले वीडियो में लोह इसपात उध्योग के बारे में पढ़ते हैं भारत का एक प्राचिन उध्योग रहा है क्योंकि भारतिये वेदों में सिंदुगाटि सब्वेता आधी से वस्त्र निर्मान का वर्णन मिलता है और सूतिवस्रु द्योग वरतमान में ऐसा उध्योग है जो जिसमें सर्वादिक रोजगार का स्रजन होता है सूतिवस्र उद्योग ऐसा एक उद्योग है जिसमें वर्तमान में सरवादिक रोजगार का स्रजन होता है सरवादिक रोजगार का स्रजन सूतिवस्र उद्योग में होता है और इस कारण यह द्योग विस्तार, उत्पादन और रोजगार की दरस्टी से देश में प्रथम है और विशुमें सुतिवस्त अद्योग में भारत चीन के बाद दूसरा बड़ा देश है यानि भारत है वो चीन के बाद दूसरा बड़ा उत्पादक देश है यानि इसका बारत है कौन सा नंबर है सूतिवास रुद्योग में दूसरा नंबर है दुबार रेपीट कर रहा हूं मैं पहली बात सूतिवस उद्योग यह भारत का प्राचीन उद्योगे भारती वेदों सिंदुगाटी सब्वेता में वस उद्योग के निर्मान का वर्णन मिलता है और यह एक ऐसा उद्योग जिसमें सर्वादिक रोजगार का स्रजन होता है और इस कारण यह उद्योग विस्तार उत्पादन तथा रोजगार की द्रस्ती से देश में प्रथम है विस्व में सूतिवस उद्योग में भारत चीन के बाद दूसरा बड़ा देश माना गया है अब हम सूतिवस उद्योग के बारे में उद्योग के बारे में पढ़ते हैं सूतिवस उद्योग के बारे में कि भारत में आदूनिक सुरूग का पहला कार खाना 1814 में मतलब 1818 में कलकत्ता के एक फोट ग्लास्टर में खोला गया था मतलब बारत में सूती वस्त उद्यों का पहला कार खाना कलकत्ता की फोर्ट ग्लास्टर में खोला गया था किंतु ये प्रयास विफल रा अठारा सो चवण में पहली भारतिय सूती वस्त मील मुंबई में कगाजी डाबर द्वारा इस्ताफित की गई थी यानि हम अठारा सो चवण की बात करते हैं कि अठारा सो चवण में बारत में पहली सूती वस्त मील भारत में पहली सूती वस्त मील कहाँ पर खोली गई थी मुंबई में कवास जी डाबर के द्वारा मुंबई में कवास जी डाबर द्वारत में पहली सूती वस्त मील खोली गई थी जिसमें जिसमें 1856 में उत्पाजन शुरू किया यानि 1818 में तो कलकता में पहले पहला कार खाना कलकता के फोर्ट ग्लास्टे में कोला गया था परन्तु यह प्रयास क्या हुआ था विफल हो गया था और 1854 में मुंबई में पहली सुती वस्त मील कवाज जी डाबर द्वारा इस्तापित की गई थी जिसने 1856 में काम करना उत्पाजन करना स्टार्ट कर दिया था यानि प्रयाइंब कर दिया था मैं आपको आता हूँ कि 1861 तक भारत में 12 मीले खुल चुकी थी और 1947 तक भारत में 417 मीले थी जिसमें 3 लाग से अधिक स्रमिक कारी कर रहे थे और वर्तमान में इन मीलों की संख्या लगबग 2000 से भी अधिक है एक बात और कि जिसमें लगबग 40 लाग लोग कारे करते हैं एक बात और कि यह उद्योग के सकल करेल उत्पात का 14 प्रतिशत भाग प्रदान करता है और विशेश रूप से भारत में इसके लिए परिश्टियां यानि भारत में इस उद्योग का इस्तानिय करन कपास उत्पातक छित्रों सस्ते परिवान वस्रम तथा नम जलवायू वाले भागों में हुआ है और इद्र इसी करन कौन-कौन से मुक्हिर बाते लिए इसके इसके इस्ताही करन के लिए या इसके इनों द्योगों इस्ताफित करने के लिए कि परिश्टियों क्या हो सकता होती है पहले बात तो क्या होना चाहिए कि वर राज्य कपास उत्पादक होना चाहिए यानि कपास उत्पादक छेत्र का होना चाहिए दूसरा ये सस्ते परिबहन अम स्रम पर अधरित है इसके लिए मुख्य जो बात होती है इसके लिए मुख्य चीछ क्या चाहिए नम जलवाईू चाहिए तो यानि कि बायत में सूतिवस रुद्यों का इस्तानी करण कपास उत्पादक छेत्रों सस्ते परिवान एम्स्रम तथा नम जलवाईू वाले भागों में होता है मुख्य रुप्स्य हमने कहके पड़ा है यहां पर पहली बात कि यह उद्योग भारत का प्राचीन उद्योग रहा है सिंदुग अटी संपेता और वेदों में इसके वस्निन्नमान के प्रमान उप्लग्द है और यह एक ऐसा उद्योग जिसमें रोजगार सर्वादिक रोजगार का स्रफर होता है और इस कारण यह द्योग विस्तार उत्पादन तथा रोजगार की दिरस्टी से भारत में प्रथम है और विस्व में सूतिवस्र द्योग में बारत चीन के बाद दूसरा बड़ा देश है और जैसे कि मैंने आपको बताया कि भारत में आदूनिक सुरूप का पहला कारखाना 1818 मे कलकता के फोर्ट ग्लास्टर में खोला गया था परन्तु यह प्रयास विफल रहा था 1854 में मुंबई में भारत की पहली सुतिवस्र मील कवाजी डाबरदुआरा इस्तापिक की गई थी जिसने 1856 में उत्पादन करना प्राइंब कर दिया था और कपास मतला भारत में इस उ कापास उत्पादक राज्यों के बारे में पढ़ते हैं मुख्य रूप से किनकिन राज्यों में सूति वस्रुद्यों का विकास हुआ है उन राज्यों के बारे में हम पढ़ेंगे सबसे पहले हम मुख्य रूप्षे लेते हैं कपास उत्पादक राज्यों में सबसे पहला नाम आता है वो आता है महरास्ट राज्य कपास उत्पादक राज्यों में सबसे पहला नाम आता है मारास्च का मैं आपको उता दूँ कि सूतिवा सुरुत पादन में ये प्रथम राज्ज है सूतिवा सुरुत पादन में क्या है ये प्रथम राज्ज है है और यहाँ पर लबबग 112 मिले हैं जिनमें सरवादिक 54 मिले मुंबई में है यहाँ पर टोटल मिलाके 112 मिले हैं और इनमें सरवाधिक मिले 54 मिले मुंबई में है इसी कारण मुंबई को सूती वस्त की राजधानी भी कहा जाता है इसी कारण मुंबई को क्या का जाता है सूती वस्त की राजधानी कहा जाता है इसके अतिरिक्त शोलापूर अकोला अम्राउती वर्धा सतारा कोलापूर सांगली जलगाउं और नाकूर में भी मिले साथ पित है मुख्य रूप से मुंबई के अतिरिक्त अनेक महाराज के अन्य जिले हैं जैसे शोलापूर अकोला अम्राउती वर्धा यह मैं पूछे आता है कि वर्धा का कौन से राजध में महाराज राजध में हैं तो महाराज राजध में कौन-कून से जिले हैं जिनमें सूति वर्ध्र मिले हैं Pelosi 소lause फोलापूर अम्राउती वर्धा सतारा कोलापूर सांगली जलगाउं राजध में भी सूतिवस्त्रे मिले हैं और मुख्य रूप से वहाँ पर कौन-कौन सा कौन-कौन से कपड़े बनते हैं तो यहां की मिलों में पॉपलीन, मल-मल, साड़ी, दोती, चद्दर, शुटिंग और शर्टिंग का कपड़ा बुना जाता है और मुख्य रूप से क्यों है महरास्त के अंदर सूतिवस्त्रे मिले क्यों इस्तापित है मुख्य रूप से कि यहां पर काली मिट्टी मतलब कि यहां पर काली मिट्टी का प्रस्ट प्रदेश काली मिट्टी का प्रस्ट प्रदेश समुन्दर की नम जलवाई हूँ समुन्दर की नम जलवाई हूँ इसके अतरिक्त मुंबई बंदरगाह के कारण मुख्य रूप से क्या है मुंबई बंदरगाह प्रस्ट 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 का उत्पादन होता है मुख्य रूप से 30 प्रतीशक सूती वस्र का उत्पादल होता है यहनि महाराज के बारे में कि सूती वस्र उत्पादल में प्रत्थम राज्जी यहाँ पर 112 मिले हैं जिनमें सरवादिक 54 मिले मुंबई में हैं और इसकारण मुंबई को क्या का जाता है सूती वस्र की राजधानी का जाता है इसके अलावा शोलापूर, अकोला, अम्रावती, वर्धा, सतारा, कोलापूर, सांगली, जलगाउं और नागपूर में भी सूती वस्र मिले हैं मुक्य रूप से यहाँ पर पोपलीन, साडी, मलमल, चदर, शूटिंग, शर्टिंग, आधी का कपड़ा बनता है और यहाँ पर काली मिट्टी का प्रस्ट प्रदेश, समुद्र की नम जलवायू, और मुंबई बंदरगा होने की कारण यहाँ पर सरवादिक उत्पादन हुआ है इसी प्रकार दूसरा एक राज्या आता है, गुजरात गुजरात राज्या के बारे मैं आपको उता दूँ कि सूतिवास रुत्पादन में दूसरा बड़ा राज्या गुजरात क्या है, सूतिवास रुत्पादन में दूसरा बड़ा राज्या है और यहाँ 135 मिले हैं, जिनमें सरवादिक 67 मिले मिले आहमदाबाद में जिनमें सरवादिक 66 मिले कहां पर है आहमदाबाद में इससे थे और आहमदाबाद को पूर्व का बोस्टन कहा जाता है मतलब मुंबई को तो क्या कहा जाता है सूती वस्त्र की राजदानी और आहमदाबाद को पूर्व का बोस्टन भी कहा जाता है इसके अलावा सूरत बडोद्रा आहमदनगर पोरवंदर राजकोट बरूच आधी में मिले इससापित है और वोई किन परिस्ते होए कारण यहां पर भी हुआ है तो यहां की मुख्य रूप से यहां पर कपास का प्रस्ट प्रदेश वहाँ पर तो कहता है मुंबई में तो काली मिटी का प्रस्ट प्रदेश और कपास का प्रस्ट प्रदेश, सस्ते स्रमिक, पूंजी की उपलग्दिता और मुख्ये रूप से कानला बंदरगाह के कारण यहाँ पर इस चेत्र में सूती वश्तर मीलों का सरवादिक विकास एक तो क्या क्या बताया कापास का प्रस्ट प्रदेश सस्ते स्रमिक पूंजी की उपलग दिता और कांदला बंदरगा के करण और महराश्च में मुंबई बंदरगा के करण मैं आपको उता दूँ कि कांदला बंदरगा ऐसा बंदरगा है राजस्तान का सरवादिक नजदी की या निकट का बंदरगा कौन सा है कांदला बंदरगा राजस्तान का सरवादिक निकट का बंदरगा कांदला बंदरगा है तो मुख्य रूप से क्या कि यहां पर कपास का प्रस्ट प्रदेश सस्ते समिक पूंजी की उपलब देता तथा कानला बंदर का की कारण इस छेतर में सरवादी की विकास हुआ है इसी प्रकार तीसरा बड़ा राज्य हम मानते हैं हम लेते हैं तमिलाडू तमिलाडू के बारे में मैं आपको प्ता दूँ कि तमिलाडू यानि दक्षिन भारत का सबसे बड़ा सूती वसूत पादक राज्य है क्या दक्षिन भारत का सबसे बड़ा सूती वसूत पादक राज्य तमिलाडू है तमिलाडू कहां पर पढ़ता है दक्षिन बारत में तो दक्षिन बारत का सबसे बड़ा सूती वस्र उपादक राज्य है जहां पर 205 मिले है और यहां पर सरवादिक मिले कोएमबटूर में है यहां पर सरवादिक जो मिले है वो है कोएमबटूर में है और जिसे सूती वस्र के साथ सूती धागों की मिले भी है मतलब यहाँ पर क्या है कोईमटूर में सूती वस्र के साथ क्या है सूती धागों की मिले भी है मतलब सूती वस्र के साथ साथ यहाँ पर क्या है सूती धागों की मिले भी है इसके अलावा जैसे मदूरे, चेन्नई, पेरामबूर, तिरूची रापली, रामनाथपुरा, आदी में भी मिले हैं और यहाँ पर समुद्र की नम जलवायू और चेन्नई बंदरगा के कारण एक चेतर में सरवादिक विकास हुआ है इसी प्रकार चोथा मद्यप्रदेश, मद्यप्रदेश के बारे में आपको उतादू कि मद्यप्रदेश में 36 मिले हैं जिनमें सरवादिक इंदोर, गौलिएर, उज्जेन, देवास, जबलपुर, रतलाम, आदी में मिले हैं मुखे रुप से ध्यान रखिएगा इंदोर गॉलियर उज्जेन देवास जवलपूर और रत्माम में मीले इस्तापित है और यहां पर विभिन परिवन भागों से जुड़े होने जो मद्यप्रदेश है विभिन परिवन भागों से जुड़े होने और आधिक जन्संक्या के कारण सस्ते समिक की उपलब दिता के कारण यहां पर सरवादिक विकास हुआ है इसी प्रकार एक है पाचवाए पाश्यम बंगाल पाश्यम बंगाल में 45 मिले जिसमें सरवादिक केंद्री करण हुगली नदी शेत्र में कलकत्ता हुगली हाउडा वह 24 परगना में है कलकत्ता हुगली हाउडा और 24 परगना में सरवादिक विकास हुआ है यहां पर और यहां कपास के आपूर्टी और अन्य राज्जों से होने के बाद भी इस्तानी है मांग अधिक होने के कारण और कलकत्ता बंडारका के कारण परिवान भागून से जुड़े होने अधिक जनसंक्या के कारण सस्ते स्रमिक के कारण इस शेत्र में सरवादिक विकास हुआ है अब हम मुखे रूप से राजस्तान के बारे में पढ़ते हैं सुति वस्त द्योका की जहां बात आती है तो हम राजस्तान के बारे में पढ़ते हैं कि राजस्तान छटा आगया राजस्तान मैं बता दूं कि राजस्तान में सूतिवस्तु द्योग अभी नूतन अवस्ता में है यानि दीरे दीरे इसका विकास हो रहा है तो राजस्तान में सूतिवस्तु द्योग अभी नूतन अवस्ता में है यहां चंबल वबहकडा नागल परियोधना से सस्ती विद्युत तथा हाडोती के पठारी बाग तथा सिंचित गगर के मेदान में कपास के उत्पादन से बीलवाडा, उदेपूर, कोटा, गंगानगर, पाली मुके रूप से बीलवाडा, कोटा, गंगानगर, पाली आदी में मीले इस्तापिते और यहां पर नमी को बनाए रखने के लिए नमी को बनाए रखने के लिए प्रसीत लगों का प्रयोग किया जाता है प्रसीत लगों का प्रयोग किया जाता है किसके लिए नमी को बनाने के लिए और रहस्तान में देश का चार प्रतिशत उत्पादन होता है और उत्पादन में केवल शूटिंग वा शर्टिंग का कपड़ा ही बनाया जाता है तो ये आज हमने सूती वसुद्यों के बारे में पढ़ा